चीन के हॉंग चोओ में चल रहे एशियाई खेलों में भारत ने सौ पदक प्राप्त करने की लक्ष को सफलता पूर्वक हासिल कर लिया है। भारत 25 स्वर्ण, 35 रजत और 40 कास से सहित कुल सौ पदक जीत कर चौथे स्थान पर है। भारत ने आज सुभा महिला कबड़ी और तिरंदाजी की कंपाउंड स्परधा में स्वर्ण पदक जीते। भारती कबड़ी टीम ने चीनी ताइपे को स्थ रोमाल्चक मुकाबले में 26 पर चिस से हरा कर देश के लिए सौवा पदक हासिल किया। तिरंदाजी में पूरुशों के व्यक्तिगत कंपाउंड फाइनल में ओजस्त देवतले ने आज स्वर्ण पदक जीता जबकि अभिशेक वर्मा को रज़त पदक प्राप्त हुआ। इससे पहले आज सुभा शांदार शुरुवात करते हुए महिलाओं के व्यक्तिगत तिरंदासी कंपाउंड मैचों में जोती सुरेखा विर्णमने स्वर्ण और अधिती गोपीचन स्वामी ने कास से पदक पर कबजा किया। कुछती के मुकाबले भी शुरू हो चुके है। सभी अथलेटों को बढ़ाई दी है। शिठाकु ने नई दिली में समवादाताओं से कहा कि अथलेट भावे खिलाडियों के लिए प्रेणा अस्त्रोध बनेंगे। और बहुत सारे एशन रिकॉर्ड्स बनाए भी। हौकी टीम की परफॉर्मेंस बहुत शांदार भी रही। कई मैस तो ऐसे दिखे जैसे एक तरफा ही हो। और मैं यह कहना चाहता हूँ यह हमारा मनोबल भविश्य के टूर्नमेंट्स के लिए भी बढ़ा रहा है। और उलम्पिक कोटा जीतने के साथ साथ कई खिलाडियों ने सुनिश्चित किया कि अगली बार उलम्पिक्स में भी हम शांदार प्रदर्शन करेंगे। गौर्त लभे की एशियाए खिलों में भारत कब तक का यह सर्व स्रेश्ट प्रदर्शन है।